Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 12। By just examining the units digits, can you tell which of the following numbers, which of the following numbers can't be, cannot be whole squares? तो क्या हम इसको केवल देख करके, केवल हम बाहर से इनको देख करके और इनके unit's place को देख करके हम बता सकते हैं क्या कि ये कौन से, मतलब इसमें नंबर्स जो हैं perfect square नहीं होंगे? तो हमारा आंसर क्या होगा बताइए इसका। हमारा आंसर यहाँ पे ये होगा, yes we can, yes we can, but for only those, but for only those numbers, for only those numbers which ends with 2, 3, 7 or 8। मतलब कि हम केवल उन्हीं नंबर के बारे में बता सकते हैं कि वो perfect square नहीं होंगे जो एंड करते हैं, मतलब जिनका unit's place का जो डिजिट है वो केवल क्या है, टू, टू है, थ्री है, सेवन है या फिर एट है। ओके, तो यहां पर हम सबके बारे में नहीं बता सकते, जिनका मतलब कि 2 3 7 8 से अलग कोई होगा, अलग कोई unit's place का डिजिट होगा, उसके बारे में हम कंफर्मली नहीं कर सकते केवल देख करके उसको कि वो perfect square होगा या नहीं होगा, हम नहीं कर सकते। लेकिन जब 2 3 7 8 होगा तो हम डायरेक्टली कर सकते हैं कि वो बिल्कुल ही वो perfect square होगा, सॉरी perfect square नहीं होगा। ओके, तो पहला हम स्टार्ट करते हैं पहले से। देखिए वहां पर लिखा है 1026, 1026, तो यहां पर क्या है, यहां पर unit's place का डिजिट है वो 6 है। Here we cannot tell whether, whether this number, whether this number is, uh, perfect or not, perfect or not हम नहीं कर सकते यहाँ पर। क्यों? क्योंकि यहाँ पर 6 है, हमें क्या होना चाहिए, 2 3 7 8 में से कोई एक होना चाहिए, तब हम बोल सकते हैं डायरेक्टली कि वह perfect square नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर 6 unit's place पर है तो हम नहीं कह सकते यहाँ पर कि यह perfect square है या नहीं। हम तभी कह पाएंगे जब इसको फैक्टराइज करेंगे और देखेंगे कि इसके जो फैक्टर्स हैं वह पेयर में है कि नहीं। ओके, तो ये नहीं होगा, माने कि हम पता नहीं कर सकते, श्योरली डिसाइड नहीं कर सकते। ओके, 1028, यदि 1028 है तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि yes it is not a perfect square, क्यों हम बोल दिए यहाँ डायरेक्टली कि ये perfect square नहीं है? क्योंकि यहाँ पर 8 से एंड हो रहा है। यदि 8 होगा unit's place पर, मतलब 2 3 7 8 में से कोई भी एक होगा तो वो perfect square नहीं हो सकता। थर्ड में देखते हैं, यहाँ पर है 1024, यहाँ पर unit's place है 4। देखिए यहाँ पर इनमें से कोई भी नंबर नहीं है, इसका मतलब, uh, we can not tell, okay, we can not tell, बस इतना ही लिखने में सही रहेगा, ठीक है। वी कैन नॉट टेल, हम इसके बारे में कुछ नहीं कर सकते। फोर्थ, 1022, 1022, हाँ इसके बारे में हम श्योरली, मतलब पूरी श्योरिटी के साथ कह सकते हैं कि ये perfect square नहीं है, means not a perfect square, we can say that this is not a perfect square. Okay, now the next one, fifth one, 1023, 1023, 1023, यहां भी हम कह सकते हैं क्योंकि यहां पर unit's place पर क्या है, 3 आया है, तो लिख सकते हैं बिल्कुल ही कि not a perfect, perfect square, right. अब नेक्स्ट करते हैं सिक्स वन, यहां पर है 1027, तो बिल्कुल ही ये भी this is also not a perfect square. क्यों? क्योंकि ये भी एंड हो रहा है किससे, 7 से। तो अब हमने समझ लिया कि कैसे करना है ये। Thank you so much for watching. यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा और कमेंट जरूर करिएगा कुछ ना कुछ, और मुझे सपोर्ट करते रहिए ताकि मैं आपके साथ क्लास 12 तक बना रहूँ। Thank you so much for watching again, bye.